हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस Video में हम लोग class 10th science biology का UP Board परीक्षा 2024 में आने वाले महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को यहाँ पे देखने वाले हैं। यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं स्टूडेंट्स, वह सभी प्रश्न Board Exam 2024 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। अगर आप class 10th के स्टूडेंट हैं तो यह Video आपके लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे 10 प्रश्न लिए गए हैं और वह सभी प्रश्न Board Exam 2024 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस Video से पहले ऐसे ही इस चैनल पे 10-10 प्रश्नों की सीरीज लगातार चल रही है, बहुत सारी Video डाली गई है 10-10 प्रश्नों की सीरीज की। अगर वह Video आप नहीं देखे हुए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की Video एक बार जरूर देखें और वह सभी प्रश्न आपके Board Exam 2024 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आइए Video को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर 1 है आपका, मनुष्य के मुख में लाल ग्रंथियों लाल ग्रंथियों की संख्या होती है। फर्स्ट ऑप्शन है एक जोड़ी, सेकंड ऑप्शन है दो जोड़ी, थर्ड ऑप्शन है तीन जोड़ी और फोर्थ ऑप्शन है चार जोड़ी। तो मनुष्य के मुख में लाल ग्रंथियों की जो संख्या होती है स्टूडेंट्स, वह होती है तीन जोड़ी। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 2 है, कृमि रूप परिशेषिका भाग है। कृमि रूप परिशेषिका भाग है। फर्स्ट ऑप्शन है क्षुद्रांत का, सेकंड ऑप्शन है सीकम का, थर्ड ऑप्शन है बृहदांत्र का और फोर्थ ऑप्शन है कोलन का। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर 2 सीकम का। यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 आपका राइट होगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 3 है, पल्मोनरी शिरा रुधिर लाती है। फर्स्ट ऑप्शन है, अथवा इसी प्रश्न को ऐसे भी यहाँ पे पूछता है, अथवा फेफड़ों में शुद्ध रक्त आता है। यह दोनों प्रश्न एक ही है, पूछने के तरीके अलग अलग हैं, ऑप्शन एक ही होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है दाहिने अलिंद में, सेकंड ऑप्शन है बाएं अलिंद में, थर्ड ऑप्शन है बाएं निलय में और फोर्थ ऑप्शन है दाहिने निलय में। तो यहाँ पे फेफड़ों में शुद्ध रक्त आता है कहाँ से? बाएं निलय से। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा, बाएं निलय में। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 4 है, हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फर्स्ट ऑप्शन है उत्सर्जन में, सेकंड ऑप्शन है श्वसन में, थर्ड ऑप्शन है पाचन में और फोर्थ ऑप्शन है वृद्धि में। तो हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका श्वसन में निभाता है। ऑप्शन नंबर 2 आपका राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 5 है, आहार नाल की सी के आकार की संरचना है। फर्स्ट ऑप्शन है आमाशय, सेकंड ऑप्शन है ग्रहणी, थर्ड ऑप्शन है श्वास नाल और फोर्थ ऑप्शन है कृमि रूप परिशेषिका। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, श्वास नाल की जो संरचना है वह सी के आकार की होती है। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की यह सभी प्रश्न आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छह है, डिक्सन एवं जोली संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन है रसारोहण से, सेकंड ऑप्शन है परासरण से, थर्ड ऑप्शन है अवशोषण से और फोर्थ ऑप्शन है विसरण से। तो यहाँ पे डिक्सन और जोली रसारोहण से संबंधित है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन से विटामिन का जोड़ा पानी में घुलनशील है? फर्स्ट ऑप्शन है विटामिन ए तथा बी, सेकंड ऑप्शन है विटामिन बी तथा सी, थर्ड ऑप्शन है विटामिन सी तथा के और फोर्थ ऑप्शन है विटामिन डी तथा बी। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option number two, vitamin B तथा सी, यह दोनों पानी में घुलनशील विटामिन है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर एट है, फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है। फर्स्ट ऑप्शन है सुक्रोज के रूप में, सेकंड ऑप्शन है आयनों के रूप में, थर्ड ऑप्शन है यौगिकों के रूप में और फोर्थ ऑप्शन है गैसीय रूप में। तो फ्लोएम द्वारा भोजन का जो स्थानांतरण होता है वह सुक्रोज के रूप में होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर होगा प्रश्न नंबर आठ का, सुक्रोज के रूप में भोजन का स्थानांतरण होता है। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर नौ है। प्रश्न नंबर नौ है आपका, पादपों में वायु प्रदूषण कम करने वाली प्रक्रिया है, अथवा इसी प्रश्न को ऐसे भी पूछता है कि पादप किस प्रक्रिया द्वारा वायु को शुद्ध करते हैं, यानी पेड़ पौधे जो होते हैं वह किस प्रक्रिया द्वारा वायु को शुद्ध करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है श्वसन, सेकंड ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण, थर्ड ऑप्शन है वाष्पोत्सर्जन और फोर्थ ऑप्शन है प्रोटीन संश्लेषण। तो जो पादप होते हैं वह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा वायु को शुद्ध करते हैं। अगला प्रश्न और इस श्रृंखला का यह अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर दस है, पित्तरस का निर्माण होता है। फर्स्ट ऑप्शन है अग्नाशय में, सेकंड ऑप्शन है यकृत में, थर्ड ऑप्शन है वृषण में और फोर्थ ऑप्शन है पित्ताशय में। तो पित्तरस का जो निर्माण होता है स्टूडेंट्स वह होता है यकृत में। तो यहाँ आप सभी विद्यार्थियों को गुड लक सभी को आपके एग्जाम के लिए। पित्तरस का निर्माण यकृत में होता है। यह सभी 10 प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट करा दिए गए। स्टूडेंट्स, इस Video से पहले भी बहुत सारी Video डाली गई है, साथ ही साथ आपके सब्जेक्टिव जो क्वेश्चन हैं पूरे science के वह भी डाले गए हैं इस चैनल पे। तो अगर उन सभी Video को आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से उस पीछे की Video को एक बार जरूर देखें। आपको लघु उत्तरी, विस्तृत उत्तरी सभी प्रश्न इस चैनल पे डाले गए हैं और 10-10 प्रश्न की सीरीज लगातार आपको मिल रही है। तो यह सभी Video अगर आपको अच्छा लगता है तो Video को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।